हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफ़ी अच्छे हैं। मैं आपका स्वागत करता हूं Commerce ePathshala पे। और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैं आज बताने वाला हूं जनरल रूल्स ऑफ वोटिंग के बारे में कि जब आप वोटिंग करते हो, जब आप वोटिंग होने वाली होती है किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में, तो किन किन रूल्स का ध्यान रखा जाता है, किन किन रूल्स के तहत जो है ये वोटिंग कराई जाती है। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए। बट उससे पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को यहाँ पर आने के बाद सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो बेल आइकन है इसे दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिलती रहे। राइट, अब हम बात कर लेते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो कि रिलेटेड है हमारे you know block five से, I mean block to से, ठीक है। और उससे चीज पहले मैं और एक बात बताता चलूँ कि जब भी आप स्टडी कर रहे हैं तो हमारे प्लेलिस्ट पे आकर के स्टडी करें। ये हमारा चैनल है, यहाँ पे आने के बाद आपको IGNOU B.Com न्यू में जाना है। BCOM ओल्ड भी एक है कोर्स, तो उसमें आपको नहीं जाना है। अगर आपका एडमिशन बाद में हुआ है तो डेफिनेटली आप न्यू के हो, तो न्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको यहाँ पे सब्जेक्ट्स आपको दिख जाएंगे first year, second year, third year के, जिसके अंदर ढेरों वीडियोस हैं जिनको देख करके, सुन करके, पढ़ करके आप एग्जामिनेशन में बहुत ही अच्छे मार्क्स ला पाएंगे। चलिए फिर चलते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ, जो कि होने वाला है general rules of voting. So the procedure of voting to be followed is generally provided by the bylaws or rules and the regulations of the association. तो जो भी bylaws होते हैं, जो भी rules and regulations होते हैं उस association के, वो provide करते हैं procedure को कि इस procedure के through जो है आपको अपना काम जो है करना है, आपको अपनी voting जो है करवानी है। But अगर किसी भी तरह का provision अगर exist नहीं करता किसी भी organization में, तो उस केस में chairman को कुछ कुछ चीजों के ऊपर ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, जो कि जनरल रूल्स कहलाते हैं, और, और उन्हीं चीजों के बारे में हम एक एक करके बात करेंगे। देखो, दो तरीका होता है, या तो रूल्स एंड रेगुलेशन जो होगा एसोसिएशन का वो गाइडिंग फोर्स होगा वोटिंग के जो जनरल रूल्स होंगे उसको लेकर के किस तरीके से प्रोसीजर होगा, और अगर वो प्रोविजंस अवेलेबल नहीं होते हैं तो उस केस में जो चेयरमैन होता है, जो मीटिंग को एक तरीके से प्रोडक्ट करवाता करवाता है, प्रोसीड करवाता है, वो इन चीजों को ध्यान में रखेगा और इन जनरल रूल्स को फॉलो करवाएगा वोटिंग के दौरान। सबसे पहला जो यहाँ पे पॉइंट बताया गया है वो ये है कि whenever a departure from usual voting procedure is to be made, जब भी डिपार्चर दिखाया जाता है कि कोई वोटिंग प्रोसीजर हो रहा है और कोई डिपार्चर अगर वहां पे लेने वाला है, the assent of the meeting must be obtained। उस टाइम तक जो मीटिंग का जो जो मूल्य, जो उद्देश्य था वो पूरा हो जाना चाहिए, है ना। जो एसेंट है मीटिंग का वो जो है वहां से ले लिया गया है। सपोज मैं मीटिंग में हिस्सा ले रहा हूँ और मीटिंग में मुझसे वोटिंग करवाई जानी है कि मैं इस चीज के ऊपर हाँ हामी भरता हूँ या फिर ना करता हूँ, तो यस नो मुझे करना है, वोटिंग मुझे करनी है। तो मीटिंग के दौरान जब मैं, मैं मीटिंग जब खत्म हो रहा है उस टाइम तक चेयरमैन का काम होगा कि वो मेरे, मेरे से मेरा कॉन्सेंट ले ले कि मुझे हाँ है या फिर मेरा ना है, है ना। तो जो एसेंट है मीटिंग का उसका पूरा हो जाना चाहिए डिपार्चर से पहले, है ना। So when a departure from the usual voting procedure is to be made, जब भी डिपार्चर दिखाया जाता है उस टाइम से पहले जो मीटिंग का जो एसेंट है वो पूरा हो जाना चाहिए। दूसरा पॉइंट है, all issues should be decided by simple majority unless special majority is prescribed, है ना। तो जितने भी इश्यूज वहां पे एक तरीके से रेज किए जाते हैं मीटिंग के, होता है कि वोटिंग में बहुत सारे इश्यूज रेज किए जा रहे हैं कि ये इशू है वो इशू है, तो ये जो सारे इश्यूज रेज किए जाते हैं ये सारे के सारे सिंपल मेजोरिटी के द्वारा रेज किए जाते हैं। सिंपल मेजोरिटी डिसाइड की जाती है कि किन किन टॉपिक्स के ऊपर जो है हमें वोटिंग करनी है, या फिर अगर वो नहीं होती तो उस केस में जो है स्पेशल मेजोरिटी का भी इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, वो भी यहाँ पे एक पॉसिबल ऑप्शन है जिसका इस्तेमाल जो है करना चाहिए। अब vote one cast can not be withdrawn और रिलेटेड। अब कोई एक व्यक्ति अगर वोटिंग कास्ट कर देता है, अपना वोट कास्ट कर देता है, तो वो अपने वोट को वापस नहीं ले सकता, ना ही उसको ऑल्टर कर सकता है। वोटिंग वोट कास्ट कर देने के बाद आपके हाथ में अब कुछ नहीं रहता, ना ही आप उसको वापस ले सकते हो, ना ही आप उसको ऑल्टर कर सकते हो। हो सकता है पहले आपने हाँ बोला, अब आपने ना बोल दिया, तो वो पॉसिबल नहीं है। आपने एक बार जो बोल दिया वही आपका वोट जो है उसको एक तरीके से काउंट कर लिया जाएगा। चौथा है absentee votes are not counted in the meeting. तो ये तो हर जगह का नियम है भाई, ये तो होना ही चाहिए कि जो एब्सेंट हो गए उनका वोट मैं काउंट क्यों करूंगा, जो प्रेजेंट होंगे सिर्फ उन्हीं का वोट काउंट होगा, जो एब्सेंट हो गए उनका वोट जो है काउंट यहाँ पे नहीं होगा, ये बात यहाँ पे बोली गई है। फिफ्थ नंबर पॉइंट है only members present and entitled to vote should be allowed to vote. तो जो मेंबर्स वहां पे प्रेजेंट होंगे, सिर्फ प्रेजेंट होने से भी नहीं होगा, जो जो एंटाइटल्ड है वोटिंग करने को लेकर के, सारे लोगों के पास ये अधिकार नहीं होता कि वो वोटिंग कर सकें। तो ऐसे मेंबर जो वहां पे प्रेजेंट होंगे और जिनके पास अधिकार होगा वोटिंग करने का, सिर्फ वही जो है वहां पे वोट डाल सकते हैं और कोई वहां पे वोट नहीं डाल सकता है। पांच पॉइंट हो गए, पांच जनरल रूल्स हो गए। छठा जनरल रूल है if proxies are allowed as per rules they should be checked and verified. अगर प्रॉक्सी वहां पे अलाउ की जाती है कि सपोज मेरे बदले किसी और ने मेरी वोटिंग कर दी, तो अगर ऐसा कुछ यहाँ पे अगर अलाउ किया जाता है तो उस केस में जो भी you know procedures हैं, जो भी चेक्ड एंड वेरीफाइड करना बहुत इंपॉर्टेंट है। सपोज मैं किसी को अलाउ कर रहा हूँ कि भाई तुम मेरे बदले वोटिंग कर देना, है ना, तो यहाँ पे ये वेरीफाई करना कि मैंने उसको अलाउ करा है, मेरे बिहाफ पे वो वोटिंग करेगा, इसका चेक एंड वेरीफाई करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये बात यहाँ पे बोली गई है। सातवां नंबर पॉइंट है the chairman is entitled you. अगर कोई चेयरमैन आपको एंटाइटल करता है वोट ऑन अ इमोशन, किसी मोशन के ऊपर वोट करने के लिए, he can also exercise his casting vote in the case of tie. अगर टाई हो जाता है, जब मामला फंस जाता है, दस दस वोट अगर दोनों केस को मिलते हैं तो जीतना तो किसी एक को है ना, तो उस केस में चेयरमैन जो है अपना वोट वहां पे डाल सकता है, ठीक है, लेकिन जब तक टाई नहीं होगा वो अपना वोट वहां पे कास्ट नहीं करेगा। आठवां नंबर पॉइंट है if the chairman does not cast his vote vote five case of a tie the motion is lost, है ना। तो अगर चेयरमैन अपना को वोट अपना कास्ट नहीं करता है, सपोज पचड़ा फंस गया है, दोनों की तरफ जो है दस दस वोट पड़े हैं, अब समझ में नहीं आ रहा कि मोशन किसकी तरफ जाएगा, है ना, इस व्यक्ति की तरफ जाएगा या उस व्यक्ति की तरफ जाएगा, तो उस टाइम पे चेयरमैन अपना वोट कास्ट कर सकता है। पर अगर वो वोट कास्ट नहीं करता है और बीच में फंस जाता है सिचुएशन, तो उस केस में वो मोशन जो है लॉस्ट हो जाएगा, उस मोशन की कोई वैल्यू नहीं रहेगी।
ठीक है। नौवां नंबर जो रूल्स होता है वो ये है कि whenever the chairman can assume the sense of the house and ordinary items of business, he may get it recorded and no one present has any objection, है ना। तो यहाँ पे जो बात बोली गई वो ये है कि जब भी चेयरमैन को ऐसा लगेगा या फिर उसको सेंस होगा कि इस चीज का हमारे पास रिकॉर्ड रखना है, है ना, या फिर उस चीज की हमें आवश्यकता है, तो वो जो है उस चीज को रिकॉर्ड करेगा और उस रिकॉर्ड करने के मामले में किसी भी मेंबर को किसी भी तरह की ऑब्जेक्शन जो है वहां पे नहीं होनी चाहिए, जो कि नहीं होती है, राइट। दसवां नंबर पॉइंट है declaration of voting result by the chairman is final. अब जब वोटिंग सारी हो गई तो उसके बाद जो है चेयरमैन अपना रिजल्ट सुनाता है वोटिंग का, तो वहां पे जो डिक्लेरेशन होता है वो जो चेयरमैन बोलता है वही फाइनल होता है, उसके बाद किसी भी तरह का अल्टरेशन उसमें नहीं किया जा सकता है। In case of a declaration on a show, अगर किसी भी तरह के शो में डिक्लेरेशन किया जा रहा है, I mean show of hand में डिक्लेरेशन किया जा रहा है जहां पे हाथों को दिखा करके मोशन पास करवाया जाता है, members present can demand a poll, तो उस टाइम पे जो मेंबर्स होंगे वो डिमांड कर सकते हैं पोल का, मतलब वोटिंग का वो डिमांड कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, अपने कैबिनेट में अपनी मीटिंग जो होती है, जो हमारे लोकसभा में मीटिंग होती है, बहुत सारे प्रस्ताव जो होते हैं वो पारित किए जाते हैं। तो पारित किए जाते हैं तो देखना वहां पे ध्वनि मत से, आपने एक सुना होगा कि ध्वनि मत से पारित कर दिया गया, मतलब जिनकी आवाज तेज थी उनका बात सुन करके जो है पास कर दिया गया, है ना। तो उस केस में हो सकता है ना कि किसी ने बहुत जोर से चिल्लाया या उनका आवाज ज्यादा सुनाई दिया, तो उस केस में जो है एक टीम का आवाज ज्यादा सुनाई दिया तो उनको जो है पारित कर दिया गया। तो उस केस में जो अपोजिशन पार्टी है, है ना, वो लोग डिमांड कर सकते हैं कि भैया आप पोलिंग करवा लो, आप वोटिंग करवा लो, पता चल जाएगा किसको कितने लोग जो है उस चीज के साथ है, राइट। तो वही चीज यहाँ पे भी बोली गई है कि जब आप शो ऑफ हैंड, यहाँ पे जब आप हाथ उठा करके एक तरीके से आप दिखाने की कोशिश कर रहे हो कि मैं इस मोशन के साथ हूँ या इस मोशन के खिलाफ हूँ, उस केस में डिमांड जो है किया जा सकता है पोलिंग करवाने का, वोट करवाने का, right. So these are the ten general rules जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वोटिंग के लिए और ये एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है। I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन तक भी ये बातें पहुंच पाए और वो भी एग्जाम की तैयारी ठीक तरीके से कर पाए। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखो, बाय बाय, thank you.